असलाम अलेकुम नाजरीन नौरानी खबरों में आपका खेर मगदम है नाजरीन एदुल फितर यानि कुछ लोग इसे मीची एद भी कहते हैं रम्दान के एक महीने के रोजे रखने के बाद ये एद मनाई जाती है और इसके सतर दिनों के बाद एद जुहा मनाई जाती है भारत पाकिस्तान बंगलदेश आधी देशों में इसे एद उल अजहा भी कहा जाता है या फिर इसे बकराईद भी कहते हैं ये जिलहिज्जा यानि हज के महीने की दस तारीख को मनाई जाती है इस दिन पूरी दुनिया के मुसल्मान अल्ला की रहा में हलाल बताये गए जानवारों की कुर्बानी करते हैं कुर्बानी सिर्फ अमीर लोग जो कुर्बानी करने की हैसियत रखते हैं उन पर ही जरूरी है गरीब आदमे के लिए कुर्बानी करना जरूरी नहीं है इसलिए देश में मुसल्मान जो हैसियत रखने वाले हैं वो सब ही कुर्बानी करते हैं पर बॉलिवुट के भाईजान यानि कि सल्मान खान की कुर्बाने के बारे में हर शक्स जाना चाहता है कि भाईजान 2020 में कितने बकरों की कुर्बानी करेंगे और कौन से बकरे की कुर्बानी करेंगे तो आपको बता दें कि सल्मान खान एदुल फितर के बाद ही एदुल बकरा खरीदते समय बस आपको जानवर पसंद आना चाहिए और उसका आपसे लगाओ यानि के प्यार होना जरूरी है जिन लोगों के पास जगह की कमी नहीं होती वो लोग कुर्बानी का बकरा महीनों पहले ही खरीद लेते हैं ताकि उससे दिली तोर पर जुड़ सकें पर श बड़े बड़े फार्म हाउस होते हैं जहां पर वो अपने कुर्बानी के बकरों की देख रेख बड़े आराम से कर लेते हैं इस बार सुनने में आया है कि सल्मान खान कुर्बानी के लिए खास बकरा पाकिस्तान से मंगवाने वाले हैं और ये बकरा कोई आम बकरा नहीं ह बलकि दुनिया का सबसे तकड़ा बकरा बताया जा रहा है और इस बकरे का वजन लगभग 310 किलो बताया जा रहा है ये पूरी दुनिया का सबसे वजनदार बकरा बताया जाता है जिसकी कीमत भी लाखों में बताई जा रही है और कुछ बकरे ऐसे होते हैं जिनके ओपर कुदुरती अल्लाह का नाम या अर्बी में कोई कुरान का शब्द होता है ऐसे बक्रों की कीमत भी लाखों में होती है और कुछ बड़े बड़े सल्मान खान जैसे लोग इन बक्रों की भी कुर्बानी करते हैं इन बकरों की कीमत भी लाखों में होती है पर हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि कुर्बानी के बकरे की कीमत का कोई सवाल नहीं होता बस कुर्बानी करने वाले को जानवर पसंद आना चाहिए नूरानी खबरों की तरफ से हम भी अल्ला से दुआ करते हैं कि अल्ला हमें भ अपने जानने और मिलने वाले लोगों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमें कोई सुझाओ देना चाहते हैं या फिर हमसे कोई शिकायत करना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अगर आप हमारे चैनल नूरानी खबरों पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और साथ में दिये घंटी के निशान को जरूर दबा दें। अल्ला हाफिस।